दोस्तों, अगर आपके साथ भी कोई ऑनलाइन फाइनेंशियल फ्रॉड या स्कैम हुआ है, चाहे वो यूपीआई ऐप जैसे कि google pay, PhonePe, Paytm के थ्रू किया गया या फिर वो WhatsApp और ईमेल के थ्रू किया गया हो, यहाँ तक कि सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म जैसे कि Facebook और Instagram से भी किया गया हो, तो अब आपको बिल्कुल भी पैनिक नहीं होना, क्योंकि ये वीडियो खास आपके लिए। दोस्तों, कंप्लेंट करने के टोटल पांच प्रोसेस होते हैं जो मैं आपको एक एक करके बताऊंगा, ताकि जल्दबाजी में आप कोई भी गलती ना करें। इसके लिए वीडियो को पहले एंड तक पूरा देखें और अगर उसके बाद भी कोई क्वेरी या क्वेश्चन रह जाता है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अगर इन्फॉर्मेशन अच्छी लगे तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो चलिए जल्दी से पूरे प्रोसेस को Step-by-step समझते हैं।
तो सबसे पहला स्टेप होता है एनसीआरपी यानी national cyber crime reporting portal में कंप्लेंट करना, क्योंकि इसके बिना बाकी के चार प्रोसेस का कोई भी फायदा नहीं है। तो सबसे पहले आपको इस ऑफिशियल साइट पे विजिट करना है, जिसका लिंक नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, वहां से क्लिक करके इसको ओपन कर लेंगे। तो ऑनलाइन कंप्लेंट करने के लिए यहाँ ऊपर साइबर क्राइम रिपोर्ट के ऑप्शन पे जाके फाइनेंशियल फ्रॉड पे क्लिक करना है। फिर स्क्रीन को नीचे स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ फाइल या कंप्लेंट पे क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ I accept पे क्लिक करना है। और अगर आप फर्स्ट टाइम यहाँ कंप्लेंट कर रहे हैं तो पहले आपको यहाँ रजिस्टर करना होगा, जिसके लिए click here for new user पे क्लिक करेंगे तो यहाँ आपको अपनी डिटेल्स एंटर करनी है, जैसे स्टेट में आप किस राज्य से हैं उसको सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ आप अपनी ईमेल आईडी एंटर करेंगे। फिर नीचे आपको अपना मोबाइल नंबर एंटर करना है और गेट ओटीपी पे क्लिक करना है। अब इस नंबर पे एक ओटीपी आएगा, जिसको यहाँ टाइप करके फिर कैप्चा कोड एंटर करना है जैसा यहाँ लिखा हुआ है, और सबमिट पे क्लिक कर देना है। फिर नेक्स्ट पेज में आपको अपनी पर्सनल डिटेल्स एंटर करनी है, जैसे टाइटल में अपने नाम के आगे आप जो भी यूज करते हैं, जैसे मिस्टर, मिसेस, डॉक्टर, श्री, श्रीमती, उसको यहाँ टिक कर लेना है। फिर नीचे आपको अपना पूरा नाम लिखना है और यहाँ आपका मोबाइल नंबर जो आपने अभी वेरीफाई किया था वो अपने आप आ जाएगा। फिर नीचे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ और जेंडर को सेलेक्ट करना है और यहाँ अपनी ईमेल आईडी डालनी है। ध्यान रहे जो मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी आपने दिया है सभी कम्युनिकेशन मैसेजेस आपको यहीं पे भेजे जाएंगे, जैसे आपका कंप्लेंट नंबर और जो भी स्टेटस होगा कंप्लेंट का वो भी इसी पे अपडेट किया जाएगा। फिर यहाँ आपको अपने फादर, मदर, स्पाउस किसी भी एक रिलेशन को सेलेक्ट करके उसका नाम लिखना है। उसके बाद नीचे सबसे लास्ट में आपको अपना प्रेजेंट एड्रेस बताना है जहां भी आप रहते हैं, और यहाँ जो डिस्ट्रिक्ट यानी जिले को सेलेक्ट करेंगे। फिर नीचे अपने पास के पुलिस स्टेशन को सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ सेव एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब आपको अपनी कंप्लेंट से जुड़ी कुछ बातों को यहाँ पे बताना है, तो यहाँ हर ऑप्शन को ध्यान से समझना है, क्योंकि इस पेज की जानकारी ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जिसमें सबसे पहले आपको कैटेगरी ऑफ कंप्लेंट को सेलेक्ट करना है, मतलब किस तरह से आपके साथ फ्रॉड हुआ है। जैसे अगर किसी ने social media platform Facebook, Instagram पे फ्रॉड या स्कैम किया है तो फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे, और किसी और तरीके से ऑनलाइन फ्रॉड हुआ है तो सेकंड ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। ऐसे ही अगर किसी ने आपका कंप्यूटर, लैपटॉप हैक कर लिया हो या फिर साइबर ट्रैफिकिंग हो, ऑनलाइन गैम्बलिंग या बैटिंग साइट से फ्रॉड हुआ है, तो जो भी आपके साथ इंसिडेंट हुआ है उसके अकॉर्डिंग इस ऑप्शन को सेलेक्ट करना है। इसके बाद नीचे उसकी सब कैटेगरी को सेलेक्ट करना है। जैसे ऊपर मैंने ऑनलाइन फाइनेंशियल फ्रॉड को सेलेक्ट किया था, तो यहाँ बताना है कि मेरे साथ ऑनलाइन फ्रॉड हुआ कैसे है।
जैसे Aadhaar enabled payment system fraud, अगर किसी ने आपके आधार डिटेल जैसे कि फिंगरप्रिंट, आइरिस जैसे डाटा को चुरा के बैंक अकाउंट से पैसे निकाल लिए तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। और अगर ईमेल भेज के फ्रॉड हुआ है तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। और अगर आपके क्रेडिट कार्ड, डेबिट कार्ड या फोन की सिम की वजह से किसी ने पैसों का फ्रॉड किया है तो इस ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। ऐसी अगर डीमेट अकाउंट से या ई वॉलेट जिसे digital wallet भी कहा जाता है, या फिर किसी ने कॉल करके फ्रॉड किया है, या फिर इंटरनेट बैंकिंग से, या फिर यूपीआई ऐप जैसे google pay, PhonePe, Paytm से फ्रॉड किया है जो आजकल बहुत ज्यादा हो रहा है, तो जिसके थ्रू भी आपके साथ फाइनेंशियल फ्रॉड हुआ है उसको सेलेक्ट करना है। अब जैसे हमने ऊपर बताया कि हमारे साथ यूपीआई ऐप के थ्रू ऑनलाइन फ्रॉड हुआ है, तो नीचे आपसे पूछा जाएगा कि अगर पैसे का नुकसान हुआ है तो येस को सेलेक्ट करेंगे। फिर यहाँ अपने बैंक के नाम को सेलेक्ट करना है जिससे आपके पैसे कटे हैं, और नीचे यूपीआई ऐप को सेलेक्ट करना है जिसका आपने यूज किया था, जैसे अमेज़न पे, google pay, Paytm. फिर यहाँ अपना account number, wallet ID, merchant ID या यूपीआई आईडी जो भी आपके पास है वो मेंशन करेंगे, और यहाँ उस अमाउंट की ट्रांजैक्शन आईडी या यूटीआर आईडी को एंटर करना है जो हर ट्रांजैक्शन की अलग होती है, जो आपको अपनी यूपीआई ऐप की पेमेंट हिस्ट्री में मिल जाएगी। फिर नीचे बताना है कि कितने पैसों का नुकसान हुआ है, उस अमाउंट को यहाँ भरना है, और जिस डेट को अकाउंट से पैसे डेबिट हुए हैं वो डेट को सेलेक्ट करना है। फिर यहाँ उसका टाइम और रेफरेंस नंबर डालना है, चाहे तो आप डाल सकते हैं या इसको ब्लैंक भी छोड़ सकते हैं। फिर यहाँ सेव पे क्लिक करेंगे तो सारी डिटेल्स यहाँ टेबल में आ जाएगी, और अगर एक से ज्यादा बार पैसे डेबिट हुए हैं तो ऐसे ही हर एक डिटेल्स को भर के सेव पे क्लिक करेंगे तो सारी ट्रांजेक्शन यहाँ पे आ जाएगी। अब यहाँ सस्पेक्ट अकाउंट डिटेल्स के अंदर जिसने आपके साथ फ्रॉड किया है, अगर आपके पास उसकी अकाउंट डिटेल्स है तो येस करके यहाँ ऐड कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो नो को सेलेक्ट करेंगे। फिर इसके बाद यहाँ आपको उस घटना की डेट और टाइम बताना है। अगर एग्जैक्टली याद नहीं है तो आप आइडिया से भी भर सकते हैं, लेकिन भरना जरूरी है ताकि जो भी पैसे ट्रांसफर हुए हैं उसको ट्रैक किया जा सके। अब यहाँ अगर आपने फ्रॉड होने की शिकायत देर से की है तो येस को सेलेक्ट करेंगे, अदरवाइज नो को। फिर नीचे आपको बताना है कि आपके साथ ऑनलाइन फ्रॉड कहाँ हुआ है। जैसे अगर ईमेल से किसी ने फ्रॉड किया है तो नीचे स्कैमर की ईमेल आईडी देनी होगी, और अगर Facebook, Instagram जैसी ऐप से फ्रॉड किया है तो उसकी आईडी यहाँ देनी होगी, या WhatsApp से किया है तो उसका नंबर यहाँ एंटर करना होगा। और ऐसे ही जो भी ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे उसकी आईडी, मोबाइल नंबर या वेबसाइट यूआरएल लिंक आपको यहाँ पे मेंशन करना होगा। इसके बाद जो भी सपोर्टिंग डॉक्यूमेंट आपके पास होगा उसको यहाँ अटैच करके ऐड पे क्लिक कर देंगे। और नीचे आप अपने शब्दों में इस घटना के बारे में बता सकते हैं कि कैसे ये फ्रॉड हुआ था, ताकि इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर जो भी होगा वो उसको अच्छे से समझ सके और सही एक्शन ले सके। और फिर यहाँ save as draft and next पे क्लिक कर देंगे। अब नेक्स्ट पेज पे आपको सस्पेक्ट डिटेल्स भरनी है। जिसने भी आपके साथ फ्रॉड किया है अगर उसकी कोई भी डिटेल्स आपके पास है तो उसको यहाँ मेंशन कर सकते हैं, और अगर नहीं है तो इसको ब्लैंक छोड़ के नीचे सेव ड्राफ्ट एंड नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे। अब नेक्स्ट पेज में कंप्लेनेंट डिटेल्स यानी कि आपकी पर्सनल डिटेल्स आ जाएगी, जैसे आपका नाम, मोबाइल नंबर, एड्रेस जो आपने रजिस्टर करते टाइम भरा था, अगर कुछ भी चेंज करना चाहें तो कर सकते हैं। लास्ट में आपको रिलेशनशिप विद the victim को सेलेक्ट करना है, मतलब ये कंप्लेंट आप अपनी खुद के लिए कर रहे हैं या फिर किसी और के लिए, जैसे कि फादर, मदर, भाई बहन, पड़ोसी, फ्रेंड, तो उसको यहाँ बताना होगा और उस इंसान की यहाँ पे कोई भी एक आईडी प्रूफ को अपलोड करना होगा और फिर यहाँ सेव एंड प्रीव्यू पे क्लिक कर देंगे। और यहाँ सभी डिटेल्स को एक बार अच्छे से चेक कर लेंगे। अगर कुछ भी चेंज करना चाहते हैं तो कर सकते हैं, और अगर सभी डिटेल्स आपकी ठीक है तो यहाँ I agree के बॉक्स पे टिक करना है और कंफर्म एंड सबमिट पे क्लिक कर देना है। जिसके बाद आपकी कंप्लेंट साइबर पोर्टल पे रजिस्टर हो जाएगी, जिसका ट्रैकिंग नंबर आपके मोबाइल नंबर और ईमेल आईडी पे भेज दिया जाएगा। और जैसे ही कोई इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर आपकी कंप्लेंट के लिए अपॉइंट किया जाएगा उसकी डिटेल्स भी आपको मैसेज और ईमेल के थ्रू मिल जाएगी। और फ्यूचर में अगर आप अपनी कंप्लेंट का स्टेटस चेक करना चाहते हैं तो यहाँ ऊपर चेक स्टेटस पे जाके कर सकते हैं। अब दोस्तों इस कंप्लेंट के बाद आपका मेन काम स्टार्ट होता है। ज्यादातर लोग यहाँ कंप्लेंट करने के बाद आगे का प्रोसेस फॉलो नहीं करते, जिसकी वजह से ज्यादातर लोगों का पैसा वापस नहीं आता। तो ध्यान से अब आगे के स्टेप्स को समझना। साइबर सेल कंप्लेंट के बाद नेक्स्ट स्टेप में आपको इस कंप्लेंट का नंबर या इसकी कॉपी को लेके अपने बैंक मैनेजर के पास जाना है और इस फ्रॉड के बारे में बताना है, जिससे बैंक मैनेजर इमीडिएटली आपकी कंप्लेंट रजिस्टर करके आगे भेज सके। आरबीआई गाइडलाइन के अकॉर्डिंग आपको बैंक को तीन दिन के अंदर रिपोर्ट करना होता है, लेकिन आपको वेट बिल्कुल भी नहीं करना, क्योंकि अगर स्कैमर ने अपने अकाउंट से सारा पैसा निकाल लिया तो शायद हो सकता है कि आपको एक रुपया भी रिफंड ना मिले। लेकिन ध्यान रहे दोस्तों, बैंक से रिसीविंग आपको जरूर लेनी है। अगर बैंक मैनेजर कोई रिसीविंग नहीं देता तो आपको ये कंप्लेंट बैंक के कस्टमर सपोर्ट को ईमेल के थ्रू भेजनी है और जो भी आप ईमेल करेंगे या बैंक का रिप्लाई आएगा उसको संभाल के जरूर रखें, जो आपको आगे काम आएगा, जिसके बारे में मैं आपको आगे बताने वाला हूँ। फिर थर्ड स्टेप में आपको उस यूपीआई ऐप के कस्टमर सपोर्ट पे जाके भी कंप्लेंट रेज करनी है और अगर आप चाहें तो साइबर कंप्लेंट और बैंक कंप्लेंट प्रूफ दोनों को अटैच करके भेज सकते हैं। और फोर्थ स्टेप में एनपीसीआई को कंप्लेंट करनी है। ये उन लोगों के लिए है जिनके साथ ऑनलाइन फ्रॉड यूपीआई ऐप से हुआ है, जैसे google pay, Phonepe, Paytm, जो आप घर बैठे ऑनलाइन कर सकते हैं। इसके लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक करके हमारी इस वीडियो को पूरा देखें और अगर आपके साथ फ्रॉड यूपीआई से नहीं हुआ तो आप इस स्टेप को स्किप कर सकते हैं। अब लास्ट स्टेप में है आरबीआई कंप्लेंट। अगर बैंक कंप्लेंट करने के बाद तीस दिन में आपको कोई सोल्यूशन नहीं मिलता या आप बैंक के सोल्यूशन से सेटिस्फाई नहीं होते तो आपको बैंक के अगेंस्ट आरबीआई में कंप्लेंट करनी है। आरबीआई कंप्लेंट के पूरे प्रोसेस को समझने के लिए ऊपर आई बटन पे क्लिक करके इस वीडियो को देखें और स्टेप्स को फॉलो करें। और यहाँ सभी प्रूफ जैसे बैंक कंप्लेंट की कॉपी जिसमें कंप्लेंट करने की डेट और टाइम जरूर होना चाहिए और बैंक स्टेटमेंट और जो भी ये प्रूफ कर सके कि आपने बैंक को टाइम से इन्फॉर्म किया लेकिन फिर भी बैंक ने कोई एक्शन नहीं लिया तो इसमें जो भी बैंक की लाइबिलिटी बनेगी उसमें आरबीआई आपकी हेल्प करेगा।
दोस्तों अगर आपने ये सारे स्टेप्स को फॉलो किया तो आपके पैसे मिलने के चांसेस कई गुना बढ़ जाते हैं। आई होप कि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी होगी और अगर अभी भी आपकी कोई क्वेरी या क्वेश्चन रह गया है तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हैं।
वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, जिससे सही इन्फॉर्मेशन सही व्यक्ति तक पहुंच सके। आज की इस वीडियो में इतना ही। देखते रहिए infosuch, जानकारी ऐसी।